Hello guys, good morning to all of you. Last video में हम लोग टाइम ऑफ supply के बारे में बात कर रहे थे, जहां पर हमने अलग-अलग से डिस्कस किया कि टाइम ऑफ supply क्या कंसीडर होगा इन केस ऑफ गुड्स, और फिर हमने बात की कि time of supply in services के केस में क्या डिसाइडेड होगा। वहाँ पर जो हमने प्रोविजंस की बात की थी, उन्हीं प्रोविजन से रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा बात आज हम करने जा रहे हैं। यानी कुछ पर्टिकुलर केसेस में जो टाइम ऑफ supply है कुछ डिफरेंटली कंसीडर होता है। जो सेक्शंस रहेंगे वो आपके सेम रहेंगे। जैसे हमने फॉरवर्ड चार्ज की बात की थी, उस फॉरवर्ड चार्ज के बारे में ही कुछ स्पेशल केस हैं जो यहाँ पर बताए गए हैं कि उस पर्टिकुलर केस में जो टाइम ऑफ supply है आप क्या मानोगे। आपको क्लियर होगा जब हम डिस्कस करेंगे। फर्स्ट हम बात कर रहे हैं इन केस ऑफ Advances कि अगर क्या हो गया है, सप्लायर को पैसा एडवांस में मिल गया है, कि यानी जो उसका टैक्स इनवॉइस है, इनवॉइस को ही हम GST में टैक्स इनवॉइस बोलते हैं, कि जो इनवॉइस बनाया गया था उसके अंदर जो पैसा लिखा हुआ है, से उसके अंदर आपका इनवॉइस 2000 का था और जो पैसा है सप्लायर को क्या मिल गया है, उससे एक्सेस में मिल गया है, से उसको 3500 रुपये मिल गए हैं। तो वो 1500 रुपये क्यों मिले होंगे? वो 1500 रुपये एडवांस होगा किसका? फ्यूचर में कोई सप्लाई होनी होगी, करनी होगी उस सप्लायर को, उस रिसीवर की, उसके रिगार्डिंग एडवांस मिला है। तो ये क्या कह रहे हैं कि अगर क्या है सप्लायर को कुछ पैसा जितने के लिए अभी तक बिल बने हैं उससे एडवांस में मिल जाता है, तो उसके रिगार्डिंग आप टाइम ऑफ supply कैसे डिसाइड करोगे। जो इस Advances के रिगार्डिंग टाइम ऑफ supply है वो हम गुड्स के केस में अलग बात करते हैं और services के केस में अलग बात करते हैं। पहले बात करते हैं गुड्स के केस में जो आपका प्रेस्क्राइब है सेक्शन 12 के सब सेक्शन 2 में ही, यानी जो फॉरवर्ड चार्ज था उसी के अंदर। ये क्या बोलते हैं कि अगर किसी भी सप्लायर को जो पैसा है टैक्स इनवॉइस में लिखे हुए अमाउंट से एक्सेस मिलता है और जो वो एक्सेस है वो 1000 से ज़्यादा है, यानी ये अगर ये मान लो ये 2200 होता, 2400 होता, यानी 3000 तक कितना भी होता, फिर हम नॉर्मल ही लगाते उसके ऊपर। ये कह रहे हैं कि अगर टैक्स इनवॉइस से ज़्यादा पैसा उसे रिसीव हुआ है और जो ज़्यादा है वो 1000 या उससे ज़्यादा है, यानी जो पैसा एडवांस मिल रहा है वो 1000 या उससे ज़्यादा है, तो उस केस में जो एडवांस मिला है उसके रिगार्डिंग जो टाइम ऑफ supply है वो वो डेट मानी जाएगी जिस दिन उस एडवांस से रिलेटेड सप्लाई की जाएगी। यानी अभी जो आप लगाओगे टैक्स वो सिर्फ 2000 के अकॉर्डिंग लगाओगे, जो बाकी के 1500 हैं उनके रिगार्डिंग टाइम ऑफ supply वो डेट होगी जिस दिन इस 1500 रुपये की सप्लाई सप्लायर रिसीवर को भेजेगा, यानी जिस दिन एक्चुअल में सप्लाई होगी उसी दिन को हम मानेंगे टाइम ऑफ supply. दूसरी बात आती है इन केस ऑफ services, तो services के रिगार्डिंग जो प्रेस्क्राइब्ड है वो आपका है सेक्शन 13 के सब सेक्शन 2 में, जैसा services के केस में फॉरवर्ड चार्ज था। बाकी प्रोविज़न सेम है कि अगर किसी सप्लायर को किसी टैक्सेबल सर्विस प्रोवाइड करने के जो पैसे हैं वो एक्सेस मिल जाते हैं टैक्स इनवॉइस से, और जो वो एक्सेस है वो एटलीस्ट 1000 है, यानी 1000 या उससे ऊपर का एडवांस मिला है, तो उस पर्टिकुलर एडवांस से रिलेटेड जो टाइम ऑफ supply है वो वो दिन माना जाएगा, वो डेट मानी जाएगी जिस दिन वो services एक्चुअल में प्रोवाइड की जाएंगी।
सेकंड है आपका time of supply in case of in case of supply by associated enterprise. Associate enterprise का मतलब है वो एंटरप्राइज जो आपकी, यानी जो सप्लायर है उसकी जो एंटरप्राइज है, यानी जो उसकी ऑर्गेनाइजेशन है उससे जुड़ी हुई है। यानी कह रहे हैं कि अगर जो सप्लायर है और जो रिसीवर है दोनों क्या हैं, एक दूसरे से एसोसिएटेड एंटरप्राइज हैं, एक दूसरे से जुड़ी हुई एंटरप्राइज हैं, तो उस केस में टाइम ऑफ supply क्या होगा। यहाँ पर कह रहे हैं कि अगर क्या है जो टैक्स है वो अंडर आरसीएन दिया जा रहा हो, यानी जो टैक्स है रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म के अंदर दिया जा रहा हो, जहाँ पर जो सप्लायर है वो आपका आउटसाइड इंडिया हो, सप्लायर आउटसाइड इंडिया हो, रिसिप्टेंट इंडिया में हो। दोबारा बोल रही हूँ, सप्लाई रिवर्स चार्ज के अंदर की जा रही हो, यानी जो रिसीवर है, देखो जब बाहर से सामान आता है तो रिसीवर टैक्स देता है क्योंकि सप्लायर तो बाहर का है। तो ये कह रहे हैं अगर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म के अंदर टैक्स पे किया जा रहा है, सप्लायर आपका आउटसाइड इंडिया का है जबकि रिसिप्टेंट आपका इन इंडिया है, तो उस केस में जो टाइम ऑफ supply होगा, एंटरप्राइज आपकी एसोसिएट एंटरप्राइज है, एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं, तो उस केस में जो टाइम ऑफ supply होगा वो वो डेट होगी जिस दिन रिसिप्टेंट क्या है अपनी बुक में एंट्री करेगा कि उसे सप्लाई रिसीव हो गई है, या फिर वो पेमेंट करेगा। जिस दिन सप्लायर अपनी बुक, सॉरी रिसिप्टेंट अपनी बुक में लिखेगा कि उसे सप्लाई रिसीव हो गई है, या फिर जिस दिन वो सप्लायर को पेमेंट करेगा, दोनों में से जो भी डेट पहले होगी वो मान ली जाएगी टाइम ऑफ supply. ये आपकी रिवर्स चार्ज के अंदर ही स्पेसिफाई है कि जब भी रिवर्स चार्ज के अंदर एक सप्लाई की जाएगी एसोसिएट एंटरप्राइज के द्वारा, जहाँ पर जो सप्लायर है services का, यहाँ पर सिर्फ services की हम बात कर रहे हैं, जो सप्लायर है services का वो आउटसाइड इंडिया का है, जबकि क्या है जो आपका रिसिप्टेंट है वो इन इंडिया है, तो ऐसे में जो टाइम ऑफ supply होगा वो वो डेट होगी जिस दिन जो है रिसिप्टेंट ने अपनी बुक ऑफ अकाउंट्स में लिखा कि उसे सप्लाई रिसीव हो गई है, या फिर जिस दिन उसने सप्लायर को पेमेंट की, दोनों में से जो भी डेट पहले होगी उसे मान लिया जाएगा टाइम ऑफ supply. और जो डेट ऑफ पेमेंट है वो जैसे हम ऑलवेज डिसाइड करते आए हैं वैसे ही होगी, यानी जिस दिन उसकी ने अपनी अकाउंट्स में उसको डेबिट किया, या फिर यानी जिस दिन उसके अकाउंट जिस जिस दिन उसने अपनी बुक ऑफ अकाउंट्स में लिखा कि उसने पैसा दे दिया, या फिर उसका बैंक अकाउंट में पैसा डेबिट हुआ, दोनों में से जो भी डेट पहले होगी वो डेट ऑफ पेमेंट मान ली जाएगी। अब जो थर्ड और लास्ट स्पेशल केस है वो है time of supply In case of addition in the value of supply, कि अगर क्या है जो सप्लाई है उसकी वैल्यू जो है बढ़ जाती है, बढ़ जाती है किसी भी वजह से, चाहे जो पैसा है उस पर इंटरेस्ट लग गया है, यानी जिस जो सप्लायर को पेमेंट मिलनी थी अब वो इंटरेस्ट के साथ मिल रही है क्योंकि रिसीवर लेट पेमेंट कर रहा है, या फिर कोई पेनल्टी लगा दी गई है उसके ऊपर, या फिर कोई भी रीज़न हो सकता है, यानी जिसकी वजह से क्या हो गई है, इंटरेस्ट हो, लेट फ़ी हो, पेनल्टी हो, किसी भी वजह से क्या हो रही है, अगर जो है वैल्यू ऑफ सप्लाई जो है इंक्रीज़ हो गई है तो उस केस में टाइम ऑफ सप्लाई कैसे डिसाइड होगा। यहाँ पर भी हम अलग-अलग बात करते हैं, गुड्स के केस में अलग और services के केस में अलग। गुड्स से रिलेटेड जो प्रोविजंस हैं वो आपके स्पेसिफाई हैं सेक्शन 12 के सब सेक्शन 6 में और services से रिलेटेड सेक्शन 13 के सब सेक्शन 6 में। ये क्या कहते हैं गुड्स के रिगार्डिंग कि अगर क्या है जो टाइम ऑफ सप्लाई, अगर जो वैल्यू ऑफ सप्लाई है वो इंक्रीज़ हो गई है किसी भी वजह से, चाहे वो इंटरेस्ट रहा हो, लेट फीस रही हो या पेनल्टी रही हो, तो ऐसे में जो आपको एक्स्ट्रा पेमेंट मिली है, यानी जो इंटरेस्ट मिला है या लेट फी मिली है या पेनल्टी मिली है, जो पैसा आपको मिला है उसके रिगार्डिंग जो वैल्यू ऑफ सप्लाई होगी, जो टाइम ऑफ सप्लाई होगा, वो वो डेट मानी जाएगी जिस दिन वो पैसा मिलेगा। से मान लो सप्लायर को पहले बारह सौ रुपये मिलने थे, अब इंटरेस्ट लग गया है दो सौ का, तो उसे चौदह सौ रुपये मिल रहे हैं। ये जो बारह सौ के रिगार्डिंग है वो तो हमारे नॉर्मल रूल अप्लाई होंगे कि जिस दिन पेमेंट हुई होगी या जिस दिन इनवॉइस इशू हुआ होगा, दोनों में से जो भी डेट पहले होगी उसके अकॉर्डिंग होगा। लेकिन जो ये दो सौ रुपये इंटरेस्ट के मिले हैं, इसके रिगार्डिंग जो टाइम ऑफ सप्लाई होगा वो वो डेट होगी जिस दिन ये दो सौ रुपये सप्लायर को रिसीव होंगे, यानी उसे वो पैसा मिलेगा। तो जब भी सप्लायर को क्या मिलता है, किसी गुड्स की सप्लाई के केस में कुछ पैसा जो है एक्स्ट्रा मिलता है, वैल्यू ऑफ सप्लाई एडवांस नहीं है ये, वैल्यू ऑफ सप्लाई में एडिशन हो जाता है, चाहे वो इंटरेस्ट की वजह से हो, लेट फी की वजह से हो या पेनल्टी की वजह से हो, तो उस एक्सेस अमाउंट से रिलेटेड जो टाइम ऑफ सप्लाई होगा वो वो डेट होगी जिस दिन वो पैसा रिसीव, रिसीव होगा। सेम रूल आपके services पे अप्लाई होता है कि अगर किसी services को सप्लाई किया गया है और उसके रिगार्डिंग जो है, जो वैल्यू है सप्लाई की उसमें एडिशन हो जाता है by way of late fee, interest और पेनल्टी, तो जो एक्सेस अमाउंट मिला है, जो एक्स्ट्रा इंक्रीज हुआ है, उसके रिगार्डिंग जो टाइम ऑफ सप्लाई होगा वो वो डेट होगी जिस दिन वो पैसा रिसीव होगा। दोनों पे सेम है, सिर्फ प्रोविज़न अलग है। इस गुड्स से रिलेटेड स्पेसिफाई है सेक्शन 12 के सब सेक्शन 6 में और services से रिलेटेड सेक्शन 13 के सब सेक्शन 6 में। तो ये थे आपके special provisions related to time of supply in case of goods and services. I hope clear हुआ होगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। Thank you.